प्रस्ट नमबर एक निम्नांकित माफ से चित्रभुच ABCD की रचना कीजिए पहला दिया है AB वरावर 2.5 cm और BC 7.5 cm और CD 10 cm, DA 7.5 cm, BD वरावर 6 cm तो देखें जब हम इसको बनाएंगे तो ऐसा कुछ नहीं है कि पहले AB होगा या BC होगा या CD होगा कहीं से भी हैं स्टार्ट कर सकते हैं है, तो माल लेते हैं सबसे पहले AB 2.5 cm धिया हुआ है पत्री में नाप सबसे पहले 2.5 cm, तो यह हमारा हो गया, घिक होगा बनाएंगे पांच तो देखें हमें B तो पता है पर हम. hr c कहां पर है यहां पर है यहां करया यहां पर तो एस bc चापे लगाते हैं उस चाप का नाम होगा 223 ओभी किताच ना ह包 सात पॉइंट पांच तो हम साट पॉइंट पांच Dalति साथ पॉइंट 5 फिक और यहां पर बी पर बी को पॉइंट मानकर हम यह चाप लगा देंगे इस चाप का नाम होगा हमारा BC यानि बी तो हमको पता है यहां पर है लेकिन इसी में इसी चाप में कहीं पर C है ठीक अब यह चाप बना चुके हैं फिर देखते हैं C D 10 cm अब देखिए C कहां पर है C तो इसमें पता नहीं बस पता है कि C इसमें कहीं पर है तो हम D एक चाप लगाना तो हमको नहीं पता है तो हम इसको पहले छोड़ देंगे पहले इसको बना लेते हैं Lanked A देखिए दिया हुआ है अमको ड्लि में पता है तो ऐसा करते हैं इसको एक चाप बना लेते देखिए एक बिन तो कम से कम पता है कि इसमें 2 थाmud को c पता है न जी अधिम दिया है साथ पॉंच पाँच तो हम यहां से चाप लगा देंगे साथ पॉंच पॉंच का देखिए ये जो चाप है D का है और ये ये BC चाप है और ये BA चाप है फिर क्या करेंगे देखिए ये बना चुके हैं अब कहरा BD 6.5 देखिए D अब B पर 6.5 का हम चाप लगाएंगे देखिए B पर 6.5 का चाप लगाएंगे तो ये BC हम ये ये इदिखिए ये D आला चाप है इसको यहाँ पर क्रास कर रहा है यानि काट रहा है लेकि जब किसी बिंदु को दो बारा काट रहा तो हमको बिंदु पता चल जाएगा देखे जब A से चाप लगा था तो हमको नहीं पता था कि D कहा पर है फिर BD जब किया तो उसी चाप को दुबारा काट रहा यानि यहां पर हमारा बिंदु पता चल गया यह बिंदु कुर सा है D, अब देखे ये बन चुका अब देखते है C D अब देखे D पता चल गया, इस चाप का नाम क्या है C नाम है इस चाप का नाम क्या है, C तो C D कितना है, 10 तो हम 10 ना पेंगे और C आले चाप को काड़ देंगे यानि ये 10 भरेंगे अब ये D को D पर रखकर नहीं कटा तो देखे, ये जो B पर था, ये कितना था, ये 7.5 यहाँ पर कटा तो यहाँ पर होगा हमारा बिंद कौन सा C अब देखे, हम दुबारा रिपीट कर रहे है देखे, ये भी 2.5 था फिर B, C कह रहा था, तो उमको C तो पता नहीं था तो ये हमने चाप लगाया था ये C चाप है, कौन सा चाप है? C, ये हमको नहीं पता था, यहाँ पर C है या यहाँ पर है तो यहाँ, फिर ये C चाप लगाया फिर क्या क्या क्या, C, D इस प्रकार हम रचना लिखेंगे यह को के नमानकर दी का चाप लगाया कितना 7.5 फिर बी डी का चाप जब लगाया 6.5 तो डी चाप को बिंद डी पर काटता है अब देखें हमको यह बी सी और बी चारों बिंद हमको प्राप्त हो गया अब हमारा इस प्रकार से तो बना है लेकिन यह रियल चत्रभुद यह हो गाला है यह हम सी को डी से मिला दें और फिर D को A से यह हमारा चत्रभुज बनकर तयार हो गया यहां से थोड़ा इसमें है A B C D यह हमारा चत्रभुज तयार हो गया कुश्चन में फर्स्ट का सिकेंड ए बी बराबर चार सेंटीमेटर और B C 3 सेंटीमेटर और C D 6 सेंटीमेटर कोड़ B और कोड़ C किता है एक्सट्रभ पैंतिस और साथ हंस तो देखते हैं हम सबसे पहले बनाते हैं A B 4 सेंटीमेटर तो हम पट्री से बना देंगे सब्सक्राइब बराबर A B बराबर 4 सेंटीमेटर फिर क्या करेंगे B C 3 सेंटीमेटर कह रहा है लेकिन बी कोड़ B दिया एक सो पैंटीस तो इस पर चांदे की साहता से नाप लेंगे तो हम नाप रहें आपको यहां पर पॉइंट आएगा हमारा यह हमारा बन गया और कितन टीमेटर वीसी कितना बनाना हमको है कि 10 सेनटीमेटर है कि में ölेकितीम से इंते में से फिर सीझे सीटिशे सीधी चGER थे से दिखे सी पता है हमको ठीगहा है तो चौन लगा सकते हैं और यहां पर कोड कॉ नापीमेंगे तो हमारा यह आला साट बनेगा यहां पर इतना पर हम इस पर साथ हंस बनाएंगे साथ हंस का कोण और कितना राग 6 cm तो हम उसको 6 cm नापकर बना देंगे C D अब क्या करेंगे हम अब यह C D हो गया इसको एक लास्ट में A से मिला देंगे इस प्रकाह हमारा चत्रभुष A B C D बनका त्यार होगा जिसमें B कितना है 105 हंस और कोड C A कितना है 60 हंस और यह हमारा कोड बनका त्यार हो गया पर सिर्मबर दो एक वर्ग A B C D की रचना कीजिए जिसकी भुजाय चार सेंटीमीटर हो और A C को ना पिए A C B को ना पना है तो ऐसा करता हैं सबसे पहले तो चार सेंटीमीटर की भुजा पहले खीच देते हैं कोई भी खीच देते चार सेंटीमीटर की भुजा खीच दिए हमें हमें आफ क्या करएंगे तो सब्सक्राइब भुजार नहीं कूण याक्षा करेंगे इस पर चाहिए उन्हें Simply सब्सक्राइ Casa कि फिर हैं पर नुद्दा और सब्सक्राइब हमारा वर्ग वॉर्ग A, B, C, D त्यार हो जाएगा और कहरा इसमें A, C को नापिए आप इमको A, C को नापना है तो देखती हैं A, C कितना है A, C यानि 5.6 यह A, C जो है हमारा A, C A, C बराबर 5.6 लगभग यह हमारा एंसर हो गया प्रस नमबर 3 एक आयत A, B, C, D बनाईए जबकि A, B, 4 सेंटीमीटर और A, C, 6 सेंटीमीटर हो A, D को नापिए देखिए आपको आयत बनाना तो आयत की खासियत यह होती कि आमने सामने की भुजा बराबर होती है और प्रते प्रते कोड़ 90 का होता है अब ध्यान रख में इसको ध्यान में रखके हम यह चित्रू बनाएंगे A, B कितना दिया हुआ है? 4 सेंटीमीटर तो यह हम 4 सेंटीमीटर रेखा खीच लेंगे यह हमारा बन गया A, B अब यह टेकनिकल यह है कि हमको B, C नहीं दिया है A, C दिया य हमने बताया कि प्रते कोड़ कितने अंस का होता है 90 का तो यहां पर एक 90 की रेखा बना देंगे 90 की रेखा यह उपर 90 की रेखा मालो चली जाएगी 90 की रेखा बना देंगे फिर कहला A, C छे सेंटीमीटर यानि यहां पर काट रही है यह प्रकार से हम नापेंगे इसको काटेंगे चाप भरेंगे पहले हम अपने में यह 6 सेंटीमीटर की तो यहां पर केंद मानकर यह काट देंगे चाप अब इस रेखा को हम पूरत पूरा कर लेते हैं यहां तक यहां में बिंदू C प्राप्त हो गया देखिए C तो डायट खीच नहीं सकते थे यहां पर नब्यांस का कोड बना लेंगे फिर खीच देंगे अब हमें यह भुजा पता चल गई यह कितनी है अब हमको आयट बनाना तो आयट अब यहां पर भी नब्यांस बनेगा और नब्यांस बनाकर कितनी रेखा किचेंगे जितनी की यह है कि हमारी आमने सामने की भुजा क्या होती है बराबर होती है तो हम यहां पर खीच देंगे 4 cm कितना खीचेंगे चार और फिर इसको मिला देंगे इस प्रकार हमारा A B C D यह हमारा आयट बनकर तयार हो गया अब इसमें कहरा A D को ना पिए तो A D कहां यह वाली तो इसको हमको ना पिएंगे तो लिखा है 4.5 यह 4.4 लगभग लगभग A D वराबर 4.4 यह हमारा एंसर हो गया प्रस्रमबर 4 स्रमांतर चत्रभूज A B C D की रचना किजिए जिसकी भुजाएं 5.8 cm और 6.2 cm तदा बिकर्ड 7.3 cm हो दूसरा बिकर्ड में आपकर लिखिए देखिए हम यहां पर जब बनाएंगे तो द सेटनी पांच पॉइंटार सेंटिमेटर और 5.8 cm खीच लेंगे 5 यह 5.8 हो गया YO! है पांच पॉइंटार से लेंगा फाच पॉइंटी पॉइंक हैं रिक्ति錯नी दूसरा बिकर्या एक यह पॉइंट दोस्रे आपके इतने पर इने पर यह तो इसा करते हैं 6.2 का हम चाप लगा जेते हैं कितना चाप लगा जेते हैं 6.2 का अदेखे इस यह क्या है मारा 6.2 का यह चाप लगा है अभी इस चाप को जो दुबारा बिकर्ड वाला चाप काटेगा कितना 7.3 इसको हमना आप लेंगे यह यह रहा यहां से इसका इधर होगा इसका इधर होगा है यहां पाद अजब दुबारा काट रहा है तो वह ही हमारा बिंदह बिन दिया जाए का लेकर लेगा यह जिए बी इसको क्या हो गया है कि यह पहले दो हमने चाप लगा था कितने चे पॉइंट दो का यानि चे पॉइंट दो का रहा है पूइंटीन का अब समांतर से तुर्पूजे समांतर ध्यान रखते हैं बिल्कुल सेम बनना चाहिए, सेम देखे, जितना यह राइट एंगल जुका है, सेम इतना ही यहां से हमको जुकाना होगा, यानि इसके बिल्कुल समानतर, समान अंतर से हमको रेखा खीचनी होगी, और इसके समानतर यह जो रेखा यहां पर खीची है, इसके समानतर हमको यहा तुमास जानना सब्सक्राइएशमान सब्सक्राइब करें दूसरा एक आयत भात। जिसमें AB कितना है 5 cm और AC 6 cm और BAD को मापी है अब आयद बनाना है तो आयद में प्रतेकोर कितने अंस का होता है 90 का सबसे पहले तो हम AB खेच दे कितना 5 cm का AB 5 cm का हम खीचेंगे तो यहां पर वही इसी सेम प्रोसेस का हम पिछले साल बना चुके हैं यहां पर 90 का कोड़ बना कर हम रेखा को उपर बढ़ा देंगे अब कहां तक है यह तो दिया नहीं है क्योंकि हमको BC नहीं दिया है अब AC दिया है 6 तो AC 6 का हम चाप लगा लेंगे यहाँ पर यहां पर कॉति इस इस पॉइंट पर स्ट्वेंट का की कि इस पर चेंप लगाया ह। यहां पर प्रस्य करण होगनि यहां यहांवे पर पर यहां पर देंगे और कितना खिचना है कि पाँच की रहा है ना नीचल ली आधार शाहीं अब कर देंगे बी डी ना पिए भी डी अब यह बी एडी कितना होगा नब्यांस ही होगा क्योंकि यह आयत है BAD कितना होगा नब्यांस का कोड BAD हमारा होगा नब्यांस का यह हमारा एंसर हो गया परस नमबर 6 एक चत्रभुच ABCD बनाए जिसमें AB कितना 4.1 BC कितना 4.5 CD कितना 3 cm AD 3.7 cm 4.2 हम कहीं से भी शुरुआत कर सकते हैं सबसे पहले हम AB को खीच ले 4.1 तो हम देखते हैं अपने में खीच ले AB 4.1 यानि 4.1 AB अब क्या करें हम BC BC कितना 4.5 तो BC से किधर को खीच दे तो हम ऐसा करते हैं 4.5 4.5 अब देखिए यह वाला जो चाप है B तो यहाँ पर है यह चाप C वाला है इस चाप में कहीं भी C हो सकता है हमको अभी यह किलियर नहीं कि कहां पर C होगा जब यह चाप दुबारा कटेगा तो हमको किलियर हो जाएगा कि यही बिंदू C है देखिए अभी हम चाप खीच चुके है अब क्या करना C D 3 cm अब हमको पहले बाद तो C पता नहीं कहां पर है एक बिंदू तो इसमें पता होना जरूरी है तो इसको बाद में मनाते है फिर A D देखिए A D यानि एक तो बिंदू पता है अब हम A D 3.7 3.7 नापेंगे और चाप लगाएंगे A तो हमको यहाँ पता है देखिए यह वाला जो चाप है इसमें D है कहीं भी वो पता नहीं है अभी जब यह दुबारा कटेगा तब हमको पता चलेगा यह चाप C है और यह चाप D है खिर देखिए यह बना चुक है वुस्तन था उसके बाद बिकड़ AC कितना दिया 4.2 तो देखिए बिकड़ AC इसको काटेगा कि इसको C यानि C ये है तो इसको हमको काटना है कितना 4.2 बिकड़ दिया हुआ है 4.2 यह यहाँ से यहाँ पर कट रहा था हमने थोड़ा कम की खीचा था यह वाला यानि यहाँ पर C कट रहा यह हमारा बिंद हो गया C आप देखिए यह बन चुका आप देखिए C, D 3 सेंटीमेटर आप उनको C तो किलियर हो गया जो C किलियर हो गया और D वाला ये चाप इसको 3 cm भर कर काड़ देते हैं, ये 3 cm हो गया, देखें, C से हम इसको काड़ देंगे, ये वाला, ये हमारा दूसरा बिंद प्राप्त हो गया, अब हमको D, अब हम इसको क्या करना है, अब हम सारे बिंदों को मिला दें, और ये हमारा चत्रुभूर बन कर त्यार हो गया यह AD और यह हमारा CD अब देखिए हम सब नाम करेड़ कर ले देखिए AD कितना 4.1 BC कितना यह 4.5 CD CD यह कितना है 70 मिटर AD AD यह कितना है 3.7 तथा AC यानि यह वाला AC यह कितना है 4.2 यह हमारा चत्रविबन का त्यार हो गया अब साथ एक संब भुज के अंता कोड की माप 108 हंस है तो उसके भुजाओं की संख्या होगी तो देखते हैं ऐसा करते हैं सबसे पहले कोई भी संब भुज हो जैसे यह क्या उनसा त्यर्भुज है त्यर्भुज है उसका अंता कोड कितना होता है 60 अब देखे यह अंता कोड 60 है और 22 कितना है 120 यानि अंता कोड बहिस कोड का टोटल योग कितना होता 180 कोई भी संब भुज हो वहाइशकोर war हो सुत्र होटा है कितना 200 सुत्र कितना 1 20 अगर माले चतुर भूजे चत्र पर कितना होगा हमारा चार से जब काटेंगे इसको चार नौच सटिस यानि नब्बे अब देखी अगर हमारा भूजे अगर यह चत्र भूजे यह तिर भूजे यानि बहिस कोड का सूत्र होता है तिन सो साथ बटें यन और एक बात दिये होते हैं अनताकोडव बहिस कोड का योग कितना होता है 180 तो इस सवाल में हमारा कह रहा है कि अनताकोड 108 है मान ली ते कोई भूजा हो सकती है हमारी तो अनताकोड कितना है आट वहीश कोड़ कितना होगा हमारा 72 क्योंकि टोटल कितना हो न चाहिए इमारा 180 अब बहस्कोड कितना है 32 हम भुज जमनिकालना है तो उसके लिए सूत लगाएँगे 2 सूत्र क्या हुता है 35 laughing 100 पहले तो हम लिखेंगे सूतhrlich 30 glad बिटे यन बराबर कितना 72 यानि बाहर कितना है 72 तो यन यानि गुड़े में चला जाएगा और 72 पर बराबर यन और इसको 9 से काटेंगे 9 436 और चैलिश और नोट बहत्तर आठ सब कातेंगे यानि यन बराबर जो है पांच यानि पांच भुजाएं होंगी देखिया हम इसको प्रूब कर सकते हैं हमने पताया था यह बहिस्कूर का सूत्र होता है यह तीन सो साथ बटे यन यन कितना पांच जब कातेंगे तो कितना आ जाएगा बहत्तर अब देखिये 72 हंस बाहर वाला है तो अंदर वाला तो सजाय सिवा तो हम इसको बनाएंगे इस प्रिकार यह हमारा 108 हंस का बनेगा फिर दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें तथा यह जो बेल आइकन का निसान है इसको जोर प्रेस कर देता कि हमारे हर वीडियो आप तक पहुंच सके धन्यवाद